Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। आज हम इस video में बात करेंगे CCC course की। CCC course क्या है, इससे जुड़ी हुई जानकारी हम इस video में जानेंगे। जैसे कि CCC होता क्या है, क्या है CCC, इसको कौन कर सकता है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या रहती है, एज लिमिट क्या रहती है, CCC course की फीस क्या रहेगी, सिलेबस क्या रहेगा, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा एंड इस कोर्स को करने के बेनिफिट्स क्या हैं, ये सारी जानकारी हम इस video में जानेंगे। सो, अगर आप CCC course के बारे में जानकारी चाहते हैं, video को एंड तक पूरा देखिएगा। काफ़ी अच्छा कोर्स है ये। अगर आप जॉब की तैयारी कर रहे हैं, जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिट मिलता है इससे एंड बहुत ही कम खर्चे में ये कोर्स आपका कंप्लीट होता है, जो मैं आगे आपको डिटेल में दूंगी, इसलिए आप इस video को एंड तक पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ओके, लेकिन video स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप channel पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं या आपने अब तक channel को subscribe नहीं किया है, channel को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी साथ में प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिलेगा जब भी मैं कोई न्यू video अपलोड करूंगी। ओके, सो चलिए video स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे CCC क्या होता है, CCC course क्या है। CCC एक कंप्यूटर कोर्स है और CCC का full form होता है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट। अब हम जानेंगे कि CCC course कराता कौन है, किसके द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। तो CCC course NIELIT means National Institute of Electronic and Information Technology, यह एक संस्था है और इसके द्वारा CCC course कराया जाता है। इसको हम नाइलिट भी कहते हैं। CCC course government certified course है जो govt job के लिए मान्यता प्राप्त है। ठीक है, जिस भी govt job के लिए कंप्यूटर सर्टिफिकेट की जरूरत होती है वहां पर आप CCC course certificate लगा सकते हैं। ठीक, तो ये यहाँ पर क्लियर हुआ कि CCC course government certified course है। आप कहीं भी govt job में जहां भी computer certificate मांगते हैं वहां पर आप CCC course का सर्टिफिकेट लगा सकते हैं। अब हम जानते हैं CCC course कौन कर सकता है। तो CCC course जिसका भी इंटरेस्ट कंप्यूटर में है, जो भी कंप्यूटर का कोर्स करना चाहता है वो CCC course कर सकता है, फिर चाहे उसकी क्वालिफिकेशन कुछ भी हो, 8th पास, 10th पास, 12th पास या फिर ग्रेजुएट। अगर आप कंप्यूटर में कोर्स करना चाहते हैं, कंप्यूटर का सर्टिफिकेट चाहते हैं तो CCC course आप कर सकते हैं। इससे हम ये भी कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति, चाहे आप स्टूडेंट हों या ना हो, कोई भी व्यक्ति अगर CCC course करना चाहता है तो वो ये कोर्स कर सकता है अपनी नॉलेज के लिए, कंप्यूटर सर्टिफिकेट के लिए। ठीक है, अब हम जानेंगे CCC course अगर आप करना चाहते हैं तो इसमें आप एडमिशन कैसे ले सकते हैं, क्या इसकी प्रोसेस होती है, कहाँ पर आपको एडमिशन लेना होगा या किस तरह से आप इसको कर सकते हैं। तो CCC course इसकी जो पूरी प्रोसेस है, एडमिशन लेने से स्टार्ट करके पूरा रिजल्ट आने तक का आपका जो सर्टिफिकेट आता है, पूरी प्रोसेस ऑनलाइन होती है। ठीक है, तो आपको ऑनलाइन ही इसमें सारे जो भी प्रोसेस है ऑनलाइन करनी होगी। इस कोर्स का ड्यूरेशन अगर देखें तो 80 आवर्स का रहता है, मीन्स थ्री मंथ का ये कोर्स रहता है। तीन महीने में आपका CCC course complete होता है। अब अगर आप CCC course करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं? तो एक तो है डायरेक्ट, डायरेक्ट आप ये कोर्स कर सकते हैं, किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन ना लेके आप डायरेक्ट ही ये कोर्स कीजिए, या फिर आप किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू उसमें एडमिशन लेने के बाद आप ये कोर्स कर सकते हैं। ओके, अब इसमें क्या अंतर रहता है कि डायरेक्ट अगर आप करते हैं तो आपको पूरी प्रोसेस आपको खुद देखनी होती है, खुद तैयारी करनी होती है, पूरा टाइम आपको नोट करना होता है कि कब एडमिट कार्ड आ रहा है, कब रिजल्ट आएगा, ये पूरी प्रोसेस आपकी रहती है, आपको ध्यान देना होता है। अब अगर आप इंस्टीट्यूट के थ्रू करते हैं तो इंस्टीट्यूट की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है आपकी तैयारी कराने की, आपका जो भी एडमिट कार्ड है या आवेदन करना है, रिजल्ट आना है, सर्टिफिकेट आना है, ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिर इंस्टीट्यूट की रहती है। तो ये आप पर डिपेंड करता है, अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं आप डायरेक्ट कर सकते हैं, अगर आप इंस्टीट्यूट से करना चाहते हैं तो कुछ इंस्टीट्यूट हैं जिनको नाइलिट ने मान्यता दी है, दी हुई है, वहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कोर्स फीस की। CCC course की फ़ीस क्या रहती है? तो CCC course की फ़ीस बहुत ही कम है, ओनली फाइव हंड्रेड रुपीज़, पाँच सौ रुपये में ये कोर्स आपका कंप्लीट होता है, प्लस जीएसटी रहता है, जो भी चार्जेस रहते हैं, क्योंकि ऑनलाइन प्रोसेस रहती है तो कुछ चार्जेस आपको इसमें प्लस रहेंगे। सो, इसकी जो फीस है वो फाइव हंड्रेड है, एक्स्ट्रा आपके कुछ चार्जेस और लग सकते हैं। लेकिन यहाँ पर भी दो कंडीशन है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि आप इसको दो तरह से कर सकते हैं, एक तो डायरेक्ट कर सकते हैं या फिर आप किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू कर सकते हैं। तो अगर आप डायरेक्ट करते हैं तब आपको ओनली फाइव हंड्रेड रुपीज़ देना होता है, जो कि एग्जाम फीस या कोर्स फीस होती है। लेकिन अगर आप किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू करते हैं तो आपको ये एडमिशन फीस तो देना ही होता है, साथ में आपको उस इंस्टीट्यूट की ट्यूशन फीस भी देनी होती है, जो आपको इंस्टीट्यूट में आपको पढ़ाया जाता है, वो चार्जेस भी आपके फिर उसमें इंक्लूड हो जाते हैं। ठीक है, तो डायरेक्ट करने पर ओनली फाइव हंड्रेड है और अगर इंस्टीट्यूट से करते हैं तो इसमें आपको थोड़ा सा ज़्यादा पड़ेगा। अब हम जानेंगे क्या CCC course को करने के लिए कोई एज रिक्वायर्ड रहती है, मिनिमम एज। तो यहाँ पर कोई भी मिनिमम एज रिक्वायर्ड नहीं रहती है। जैसा कि मैंने बताया, आप आफ्टर एट्थ, टेंथ, ट्वेल्थ या ग्रेजुएट कभी भी आप ये कोर्स कर सकते हैं। तो यहाँ पर कोई भी एज रिक्वायर्ड नहीं है, मिनिमम एज कितनी होनी चाहिए ये यहाँ पर कोई भी मेंशन नहीं है। ठीक है, अब हम जानेंगे अगर आप ट्रिपल सी कोर्स करना चाहते हैं तो इसके लिए आप कब एडमिशन ले सकते हैं, कब इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए कोई भी ऐसा टाइम नहीं है, कोई भी ड्यूरेशन नहीं है कि एक महीने या दो महीने, पूरी साल ये प्रोसेस चलती है। आप कभी भी, जब भी आपका मन होता है करने का, आप कभी भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं। अब हम जानेंगे एग्जाम पैटर्न के बारे में। एग्जाम पैटर्न क्या रहता है ट्रिपल सी कोर्स का। अगर आप ट्रिपल सी कोर्स करते हैं तो इसका एग्जामिनेशन ऑनलाइन होगा। जैसा कि मैंने बताया इसकी पूरी प्रोसेस ऑनलाइन रहती है, तो एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा। हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं, नाइन्टी मिनट का आपको टाइम दिया जाता है। ठीक है, अगर नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो यहाँ पर किसी भी तरह की कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहती है, इसलिए अगर आप आंसर गलत भी दे देते हैं गलती से तो आपके जो मार्क्स हैं वो नहीं कटते हैं। ठीक, तो ये आपका ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा। और जब आप इसके लिए अप्लाई करते हैं तो जो फॉर्म रहता है आपको फिल करने के लिए आता है ऑनलाइन, तब आप जब इसको फिल करेंगे तो एग्जामिनेशन सेंटर आपको पूछे जाते हैं, ऑप्शन में रहता है, तो वहाँ पर आप फिल करते हैं, वही एग्जामिनेशन सेंटर आपको दिया जाएगा और वहाँ पर आपको एग्जाम देने के लिए जाना होगा जो ऑनलाइन आपका एग्जाम होगा। अब हम जानेंगे एग्ज़ाम कब होता है। तो जैसे कि मैंने बताया थ्री मंथ का ये कोर्स है, तो आपका एग्ज़ाम जो है जिस भी मंथ में आप एडमिशन ले रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं, उसका एक मंथ छोड़ करके नेक्स्ट मंथ में आपका एग्ज़ाम होता है। जैसे कि अगर आप दिसंबर में आप, आप अप्लाई कर रहे हैं तो उसका जनवरी छोड़ करके फरवरी में आपका एग्ज़ाम होता है। ठीक है, एग्ज़ाम होने के पंद्रह से बीस दिन बाद रिजल्ट आता है और उसके पंद्रह बीस दिन बाद या ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना लग सकता है, उसके बाद सर्टिफिकेट, ऑनलाइन सर्टिफिकेट आपको डाउनलोड करना होता है। यहाँ पर कुछ भी ऑफलाइन नहीं है, सो आप साइट पर जाकर के डाउनलोड कर सकते हैं। सो ये है एग्ज़ाम पैटर्न, किस तरह से एग्ज़ाम होगा। अब हम बात करेंगे सिलेबस की। इसका सिलेबस क्या रहता है, कौन-कौन से सब्जेक्ट रहते हैं जो आपको स्टडी करने होते हैं। तो इसमें जो सब्जेक्ट्स रहेंगे, जो सिलेबस रहेगा वो introduction to computer, introduction to G U I based operating system, element of word processing, spreadsheet, introduction to web browser, W W W, internet, communication and collaboration, application of presentations, application of digital financial services. ये टॉपिक्स हैं, सब्जेक्ट्स हैं जिनके बारे में आपको स्टडी करनी होती है। ठीक है, अब हम जानेंगे ये कोर्स करने के बेनिफिट्स क्या हैं। तो सबसे पहले तो जैसा कि मैंने बताया, एक गवर्नमेंट सर्टिफाइड कंप्यूटर का कोर्स है, तो आजकल ज़्यादातर सभी जॉब में, govt job में कंप्यूटर सर्टिफिकेट मांगते हैं। यहाँ तक कि कुछ govt job ऐसी हैं जहाँ पर ट्रिपल सी कोर्स को मैंडेटरी कर दिया गया है। मिनिमम कम जो थ्री मंथ का computer certificate course मांगा जाता है, वहाँ पर ट्रिपल सी कोर्स लगा सकते हैं। गवर्नमेंट सर्टिफाइड है तो कहीं कोई दिक्कत नहीं है कि आपने ये कोर्स किया है और कहीं पर भी इसको मान्यता ना दी जाए, तो ये मान्य है, गवर्नमेंट सर्टिफाइड है तो आप इस कोर्स को वहाँ पर लगा सकते हैं जिस भी जॉब के लिए आप अप्लाई करते हैं, गवर्नमेंट या प्राइवेट। और सबसे अच्छी बात यह है कि इतने कम फीस में आपका ये कोर्स कंप्लीट होता है। ओनली थ्री मंथ में फाइव हंड्रेड रुपीज़ में आपका ये कोर्स कंप्लीट हो जाता है। तो अगर आप जॉब के लिए करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं, या फिर आप अपनी नॉलेज के लिए करना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं।
अब अगर आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई करना चाहते हैं तो नाइलिट की जो ऑफिशियल साइट है उस पर जाकर के आपको ऑनलाइन अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, वहां पर जाकर के आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, या आप किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू भी आवेदन इसमें कर सकते हैं। इसका सिलेबस मैंने आपको शॉर्ट में बताया है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो मैं फुली सिलेबस इसके ऊपर वीडियो अपलोड कर दूंगी, फुली सिलेबस एक्सप्लेन कर दूंगी। ओके सो Friends, ये थी जानकारी CCC course के बारे में। अगर आपको पसंद आई हो, हेल्पफुल रही हो तो video को लाइक कर लीजिएगा, अपने Friends and relatives के साथ भी शेयर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा ताकि notification आपको टाइम से मिलेगा। Thank you.